नमस्कार। आज बात करेंगे दिल्ली नगर निगम के मेयर के चुनाव की। दिल्ली नगर निगम के चुनाव का नतीजा आपको पता है, बीजेपी पंद्रह साल बाद हार गई। चुनाव के जो नतीजे आए, 250 सीटों में से 134 सीटें आम आदमी पार्टी को मिली हैं 104 बीजेपी को, 9 सीटें कांग्रेस को और तीन निर्दलीय जीते। तो अगर आप संख्या की दृष्टि से देखें तो आम आदमी पार्टी को अपना मेयर चुनवाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेकिन आम आदमी पार्टी को चंडीगढ़ का भूत सता रहा है। चंडीगढ़ का आपको याद होगा, चंडीगढ़ में भी जब चुनाव हुए थे नगर निगम के, तो उस समय Aam Aadmi party single largest party बनकर आई थी, लेकिन मेयर बना बीजेपी का। और कैसे बना? कांग्रेस के कुछ पार्षदों ने बगावत कर दी और आम आदमी पार्टी के कुछ पार्षदों के वोट रद्द हो गए। तो इससे आप समझ सकते हैं बीजेपी का ये जो चुनाव प्रबंधन है ऐसे चुनाव में उस वो कितना कारगर होता है। आम आदमी पार्टी और केजरीवाल इसी से डरे हुए हैं। दरअसल <clears throat> दरअसल एमसीडी चुनाव को लेकर आप देखिए, जब नतीजे आए तब केजरीवाल का जो बयान था, जो उन्होंने सार्वजनिक रूप से मीडिया के सामने आकर कहा, बड़ा बदले हुए नज़र बदले हुए नज़र आए केजरीवाल। उन्होंने कहा कि वो प्रधानमंत्री से अपील करते हैं कि वो मदद करें आम आदमी पार्टी की एमसीडी को और दिल्ली को के विकास के लिए। उन्होंने कहा वो बीजेपी और कांग्रेस से मिलकर जो है वो वो काम करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन जो बाकी खबरें आ रही हैं, जैसे भाजपा के जो आईटी सेल के मुखिया हैं अमित मालवीय, उन्होंने एक बयान दिया कि जो है चंडीगढ़ में जीते थे तो दिल्ली में क्या होगा। तो उससे एक स्पेकुलेशन शुरू हो गया कि क्या भारतीय जनता पार्टी ऐसा करने जा रही है। तुरंत मनीष सिसोदिया जो है मैदान में कूदे। उन्होंने कहा कि हमारे पार्षदों को फ़ोन आ रहे हैं बीजेपी के लोगों के, अगर हमारे पार्षदों को तोड़ा गया, खरीदा गया तो हम भी बीजेपी के पार्षद ले आएंगे। तो अब ये सस्पेंस बना हुआ है। दरअसल जो चुनाव होता है मेयर का, वो पाँच साल के लिए नहीं होता है, हर साल होता है। मेयर हर साल चुना जाता है। पहली बार जो मेयर चुना जाता है वो महिला के लिए आरक्षित होता है और तीसरे साल जो मेयर का चुनाव होता है वो अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित होता है। तो पहली मेयर जो है वो महिला बनेंगी दिल्ली की। अब सवाल ये है कि कौन? बीजेपी ने इससे पहले, आपको याद होगा, कुछ महीने पहले एक संसद से एक प्रस्ताव के जरिए जो दिल्ली सरकार के पास नगर निगम के वित्तीय अधिकार थे, उन अधिकारों को ले लिया और वो अधिकार अब केंद्र सरकार के पास है। तो अगर दिल्ली का मेयर भाजपा का बनता है तो केंद्र सरकार से वित्तीय मदद मिलने में उसको ज़्यादा सहूलियत होगी, ऐसा ऐसा जो है लोगों का मानना है। लेकिन फेडरल सिस्टम में इस तरह से होना नहीं चाहिए। सरकार किसी की हो, किसी पार्टी की हो, केंद्र सरकार को एक समान व्यवहार करना चाहिए, लेकिन जो राजनीति है वो इस तरह से तो चलती नहीं। ये आपको भी मालूम है, हमको भी पता है। तो इसलिए जो है आम आदमी पार्टी इसीलिए डरी हुई है। उसको लग रहा है कि उसके 134 पार्षदों में से कुछ पार्षद जो है क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं या अपने वोट इस तरह से ख़राब कर सकते हैं, इनवैलिड करा सकते हैं, जिससे भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार जीत जाए। अब जो अब अब पूर्व पूर्व हो गए, पहले कुछ समय तक पहले जो अध्यक्ष थे आदेश गुप्ता भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने कहा था कि जो है वो पार्टी कोशिश करेगी अपना मेयर बनाने की। अब उनका बयान इस्तीफा देने से पहले आया कि नहीं, आम आदमी पार्टी का बहुमत है, इसलिए आम आदमी पार्टी का ही मेयर बनना चाहिए। बीजेपी अपने पत्ते खोल नहीं रही है। बीजेपी की ओर से कोई आधिकारिक बयान अभी तक नहीं आया है। बीजेपी की रणनीति क्या होगी ये अभी तक उसने बताया नहीं है। लेकिन एक एक फ़र्क है चंडीगढ़ और यहाँ। यहाँ आम आदमी पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला हुआ है। चंडीगढ़ में Aam Aadmi party single largest party थी, तो ये एक अंतर है। तो वो वो उस अंतर को पाटना भाजपा के लिए आसान था, यहाँ मुश्किल होगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी गुजरात की जीत से जिस तरह बम बम है, मुझे लगता है कि कोशिश ज़रूर होगी कि भारतीय जनता पार्टी का मेयर एमसीडी में बने, भले ही चुनाव हार गए हों। लेकिन अभी से कुछ कहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि कोई कोई जो है आधिकारिक रूप से कुछ बोलने को तैयार नहीं है। लेकिन आम आदमी पार्टी अपने पार्षदों के लगातार संपर्क में है। अपने उन्होंने arvindkejriwal ने अपने नेताओं से कहा है कि लगातार पार्षदों के संपर्क में रहिए और उनकी गतिविधियों पर नज़र रखिए। तो जब तक मेयर का चुनाव नहीं हो जाएगा तब तक आम आदमी पार्टी के नेताओं arvindkejriwal की दिल की धड़कनें बढ़ती रहेंगी, ऊपर नीचे होती रहेंगी। तो इंतज़ार करते हैं, मेयर के चुनाव की अधिसूचना होने दीजिए, उसके एक बार शुरू होने दीजिए, फिर देखिए किस तरह से पार्टियां अपने पत्ते खोलते हैं, खोलती हैं। कांग्रेस का रवैया क्या होगा, क्योंकि इस चुनाव में मुसलमानों ने, मुस्लिम मतदाता जो है उसने कांग्रेस का साथ दिया, आम आदमी पार्टी का नहीं दिया। आम आदमी पार्टी, मुसलमानों का मानना है कि आम आदमी पार्टी दिल्ली दंगों के दौरान तमाशबीन बनी रही, वो उनकी मदद के लिए नहीं आई, इसलिए मुसल, मुसलमानों ने ये इस बार चुनाव में, एमसीडी के चुनाव में कांग्रेस पार्टी का साथ दिया। इसकी वजह से जो आम आदमी पार्टी उम्मीद कर रही थी कि 180-200 सीटें आएंगी, वो नहीं आई। ये भी एक कारण था, ये केवल एकमात्र कारण नहीं, ये भी एक कारण था। तो ये इसलिए जो है आम आदमी पार्टी और ज़्यादा डरी हुई है। उसको लगता है कि कांग्रेस कोशिश करेगी कि आम आदमी पार्टी को रोकने के लिए बिना घोषणा के, बिना औपचारिक रूप से कहे हुए, ऐलान किए हुए भाजपा का जो मेयर पद का उम्मीदवार है, कांग्रेस के पार्षद, उसको वोट कर दें। निर्दलीय पार्षदों का समर्थन जुटाने की कोशिश अभी से शुरू हो गई है। तो कुल मिलाकर स्थिति बड़ी इंटरेस्टिंग बनती जा रही है। देखिए चुनाव में क्या होता है। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।